जय Shri Krishna friends, welcome to my channel Mother's recipe. आज मैं आप लोगों के साथ मींजे के बेसन की एक ट्रेडिशनल रेसिपी शेयर कर रही हूँ, जिसे मेरी दादी, मेरी मम्मी बनाया करते थे और हम बड़े चाव से गर्मा गर्म चावल के साथ इसे खाया करते थे। ये एक स्पेशली मॉनसून की डिश है, क्योंकि उस समय पर मॉनसून में इतनी अच्छी सब्जियाँ अवेलेबल नहीं हुआ करती थी। तो चलिए इस मॉनसून में मैं आपके साथ ये रेसिपी शेयर कर रही हूँ। और इसके लिए मैंने डेढ़ कप बेसन लगभग एक थाली में ले लिया है। उसमें मैंने एक टीस्पून लाल मिर्च पाउडर डाला है, हाफ टी स्पून मैंने हल्दी पाउडर डाला है और हाफ टी स्पून मैं इसमें नमक डाल रही हूँ। और इसे मैं अच्छे तरीके से बेसन में मिक्स कर लूँगी ताकि मसाले चारों तरफ अच्छे से मिक्स हो जाएं। इसके बाद मैं एक ग्लास में पानी ले रही हूँ और मुझे इस तरीके से स्प्रिंकल करके पानी को बेसन में डालना है और फिर हल्के हाथों से बेसन को मिक्स करना है ताकि उसमें छोटे-छोटे लम्स बन जाएं। हमें बेसिकली बेसन में छोटी-छोटी सी गुठलियां बनानी है और ये गुठलियां कोई छोटी होगी कोई बड़ी होगी, इसी तरीके से मींजे के बेसन की गुठलियां बनती हैं। बस हम थोड़ा-थोड़ा करके पानी उसमें डालते जाएंगे और हल्के हल्के हाथों से उसको हम इस तरीके से मिक्स करते जाएंगे ताकि हमारे बेसन में छोटी-छोटी सी गुठलियां बनती चली जाएं। फिर से एक बार देखिएगा फ्रेंड्स, बस इस तरीके से हमें पूरे बेसन की गुठलियां बना लेनी है। और ये देखिए मैं, मैंने पूरे बेसन की गुठलियां बना ली है और इतने बनाने के लिए मुझे लगभग आधा ग्लास पानी लगा है। और चलिए इसके बाद हम एक आयरन की कढ़ाई लेते हैं और उसमें हम एक टेबलस्पून ऑयल डालेंगे। और जैसे ही हमारा ऑयल गर्म हो जाएगा हम उसमें हाफ टी स्पून हींग ऐड करेंगे। और अब हम इसमें अपने जो हमने गुठलियां बनाकर रखी हुई है उसे डाल देंगे और एक बार हल्के हाथों से इसे चला लेंगे। और उसके बाद लगभग तीन चार मिनट हम इसे लो टू मीडियम फ्लेम पर भून लेंगे। बीच-बीच में इसे आप स्टर करते रहें।
और अब मेरा ये बेसन भुन चुका है, मैं इसे एक थाली में निकाल लूँगी। और अब उसी कढ़ाई में मैं चार से पाँच टेबलस्पून ऑयल डाल रही हूँ। और जैसे ही हमारा ऑयल गर्म हो जाएगा, मैं उसमें हाफ़ टी स्पून मेथी दाना ऐड कर रही हूँ। एक टीस्पून मैंने सरसों के दाने डाले हैं और एक टीस्पून मैं इसमें जीरा डालूँगी। और मसा, सभी मसालों को अच्छे तरीके से भुनना है। अब मैं लगभग एक से डेढ़ टीस्पून कुटा हुआ लहसुन ऐड कर रही हूँ और हरी मिर्च तीन चार मैंने ऐड की है और हमें लहसुन को लाल होने तक के भूनना है। उसके बाद मैंने एक बारीक कटा हुआ प्याज जो मैंने चॉपर में चॉप किया था ऐड कर दिया है और प्याज को भी हमें अच्छी तरीके से भुनना है। जब मेरे प्याज अच्छी तरीके से भुन गए तो इसमें मैंने दो बड़े टमाटर चॉपर में चॉप करके ऐड कर दिए। और अब हम टमाटर को भी अच्छी तरीके से ऑयल सेपरेट होने तक भून लेंगे। उसके बाद मैंने आधा टीस्पून हल्दी पाउडर डाला है और एक टीस्पून मैं यहाँ पर नमक डाल रही हूँ। और एक टीस्पून हम, एक से डेढ़ टीस्पून हम इसमें लाल मिर्च पाउडर डालेंगे, क्योंकि ये बेसन थोड़ा तीखा और चटपटा अच्छा लगता है। और नमक मैं इसमें पूरे बेसन का डाल चुकी हूँ। एक टीस्पून मैंने अभी इस स्टेज पर इसमें धनिया पाउडर ऐड किया है। और अब हम पूरे मसाले को अच्छी तरीके से लो टू मीडियम फ्लेम पर भून लेंगे। और अब मेरे मसाले भुन चुके हैं। इस स्टेज पर मैं इसमें दो ग्लास पानी ऐड कर रही हूँ। और अब हम इसको कवर करके हाई फ्लेम पे बॉईल होने के लिए छोड़ देंगे। अब हमारे पानी में अच्छे तरीके से बॉईल आ चुका है तो अब हम इसमें अपने मींजे का जो बेसन हमने भून कर रखा है उसे ऐड करेंगे। और एक बार इसे अच्छी तरीके से स्टर कर देंगे और जैसे ही इसमें एक बॉईल आ जाएगा तो इसे कवर करके हम लो फ्लेम पर कुक होने के लिए रख देंगे। फ्लेम बिल्कुल लो कर दीजिए। और दो मिनट बाद मैंने जब खोल के देखा तो मुझे पानी कम लगा, इसलिए मैं इसमें हाफ़ ग्लास पानी और ऐड कर रही हूँ। बेसन काफ़ी सारा पानी एब्जॉर्ब कर लेता है, इसलिए इसमें लगभग मुझे तीन ग्लास पानी लगा है। और फिर से मैंने इसे पाँच मिनट के लिए ढक करके कुक कर लिया है। और बस हमें इससे ज़्यादा इसे गाढ़ा नहीं करना है, क्योंकि ये ठंडा होने के बाद और भी थिक होता है। इसे हमें थोड़ा सा लिक्विड ही रखना है।
और अब हमारा मींजे का बेसन बिल्कुल रेडी है सर्व करने के लिए। मैं इसे सर्व कर रही हूँ गर्मा गर्म चावल के साथ। आप इसे जवारी की भाकरी, बाजरे की रोटी, सादी रोटी किसी के भी साथ एंजॉय कर सकते हैं। और मींजे के बेसन, चावल और रोटी के साथ में स्पेशली प्याज बहुत अच्छे लगते हैं। तो मैंने एक इसके लिए प्याज, तेल, नमक, हरी मिर्च और हरे धनिए का सैलेड बनाया है, उसे मैं इसके साथ सर्व कर रही हूँ। तो अगर आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आई है तो एक लाइक तो बनता है। Please like, share and subscribe and hit the bell icon ताकि जब भी मैं रेसिपी अपलोड करूँ आपको नोटिफिकेशन ज़रूर मिले। Thanks for watching.